आप सब लोग आई होप आप सब लोग अच्छे हुँगे तो आज का जो हॉल होने वाला है न सभी साडियों को मैंने मीशो से पर्चेस की है इन सभी साडियों का जो मैक्सिमम प्राइज ही वो अंडर 800 है तो बिना किसी देरी के चलिये स्टार्ट करते हैं आज का साडी हॉल तो आपसे एक चीज और आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आये हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ पैल आइकन को ज़रूर प्रिस करें ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अप्लोड करूँ सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल सक तो अभी आने वाली है होली और रमजान का मन्त भी स्टार्ट होने वाला है तो इन सभी डिसकाउंड के साथ ज़दी से शॉपिंग कीजिए तो जो मैं आप लोगों की साथ अपनी फर्स्ट साड़ी शेयर करने जा रही हूं वह एक बांधनी प्रिंट की साड़ी है इसका आपको स्क्रीम पर मेंशन कर दूंगी यह रहा यह साड़ी यह एक बांधनी प्रिंट की शिफॉन मटेरियल की यह साड़ी है काफी खुबसूरत साड़ी है इसका फैब्दिक काफी सॉफ्ट है और इसे मैं आपको पूरा उपन करके दिखाती हूं यह रहा इसका आचल वा इस तरीके के इसमें लेस लगाई गई है लेस साड़ी के चारो ही तरफ आपको मिलेगी और लेस काफी सॉफ्ट दिया गया है और बीच बीच में इस तरीके के स्टोन से इस पर वर्क हो रखे हैं साड़ी के बीच बीच में जहां जहां आपको यह आचल वाले साइड आपक तो एक-एक उस तरीके फ्लावर आपको मिलेगा साड़ी काफी अच्छी है साड़ी टू कलर में है यलो और मरून की कॉंबिनेशन है साड़ी की लेंद काफी अच्छी दे गई है साड़ी की विर्थ भी काफी अच्छी है तो यह रहा इस साड़ी का ब्लाउज वाला फैब्र इसमें भी जैसा साड़ी में लेस लगाया गया है उसी तरीके का आपको स्लीवस पे लगाने के लिए भी लेस दिया गया है और साड़ी का जो फैब्रिक है वो काफी सॉफ्ट है आप इसे समर में दिन भर भी कैरी कर सकते हैं वेडिंग अगेरा कोई पूजा हो उसमें भी जा रही है वह एक यलो कलर की जॉट cancel लगाया गया है यह आचल वाले पार्ट में इस तरह की का आपको टैसल्स में और यह बनावसी बॉर्डर मिलेगा इस साड़ी पर आपको जो की काफी सॉफ्ट है और साड़ी पूरी जॉर्जट मटेरियल की है और इस पे ऐसे छोटे-छोटे फ्लावर मिलेंगे समर में इस तरीके के प्रेंट वाले साड़ी काफी अच्छी लगती है पहनने में और साड़ी का जो लेंद है वो काफी अच्छा दिया गया अगर आपके हाइड ज्यादा भी है और साड़ी का जो बस अशारी का जो बलावुस था उसे मैंने अभी दिया है तो इस साड़ी का जो है वो अभी मेरे पस अबड़ा एवलेबल नहीं है वो तेलर हो गया हो स्टेज के लिए बस वैसे उसका बलावउस जो था सेम ऐसी फाब्रिक ने जडर्ल फढ़िक अध पहले हैं यहां कि पर इस बांपी तो नहीं इस साडी का जो है इस साडी को अबलेबल होगा और भी उस्टो पे आपको अगर यह पीस नहीं हा रहा है तो आप दूसरा पनार भी तो मैं आप लोगों इसाद थर्ट साडी शेर कहने जारी हूं वह एक प्लेन जॉचित मटेरियल की साडी है इस तरीके का यह साडी है नेवी ब्लू कलर का और परपल कलर की कॉम्बिनीशन की यह साडी है तो यह रहा है यह साडी और साडी के आचल वाले पार्ट में आपको इस तरीके का इसमें ब्रिजाइन मिलेगा टैसल्स है और इस पर स्टोन के वर्क हो रखे हैं जो की कापी अच्छे लग रहे हैं साडी के जो पूरे ही लेस की तरफ चापको इस तो यह रही एक साडी इस तरीके के इस पर टैसल्स लगाएंगे हैं टैसल्स पर स्टोन के स्टोन चिपकाया गया है जो कि निकलेंगे नहीं आसानी से और बॉडर के साड़ भी आपको यह पतला सा स्टोन इस पर चिपकाया गया है जो आसानी से तो नहीं निकलेंगे अगर ज्यादा ही से आप रगड के वाश करते हैं तो जरूर निकल जाएंगे तैसे यह इतनी आसानी से तो नहीं निकलेंगे परपल और नेवी ब्लू कलर के कॉम्बिनेशन की यह साड़ी है समर में काफी लाइट वेट होने के कारण आप इसे दिन भर भी क्यारी कर सकते हैं साड़ी की जो मैं आपको description box में दे दूंगे आप वहां से जाके चेक कर सकते हैं और हाँ इस साड़ी का और भी कलर नीशों पर अब लेबल है अगर आपको यह पसंदा रहा है तो आप दूसरा कलर भी बाई कर सकते हैं तो इस इस पर बीच पीच में सीक्वेंस से लाइन लाइन इसके बन पीचे काफी सॉफ्ट दिया गया है कपड़ा तो आराम से इसे आप स्टेज करवा के वेयर कर सकते हैं तो यह था मेरा आज का साड़ी हॉल आई होप आपको वीडियो हेलफुल लगी होगी वीडियो पसंदाया हो तो लाइक करेगा शेयर करेगा और हां कमेंट सक्षन में जरूर बताइएगा कि मैं आपके लिए आगे कौन सा हॉल वीडियो लेकर आओ तब तक के लिए बाबाई